जय हिंद साथियों, group d me ITI रहेगा या हट गया है, इसको लेकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट है सभी स्टूडेंट के मन में। लेकिन इस वीडियो के बाद आप कभी भी ये सर्च मत करिएगा यूट्यूब पे कि ITI है group d में या हट गया है, क्योंकि आपका यहाँ पे सारा डाउट आज क्लियर कर देंगे, ठीक है। और आपसे हम कहते हैं क्यों हट गया है, आप एक बात बताइए, कहीं कोई सबूत दिखा दीजिए आप लोग, कोई ऑथेंटिक डाटा आप दे सकते हैं, कोई ऑथेंटिक डाटा आप दे सकते हैं तो बताइए कि हट गया है। अरे हटा है कैसे, आप ये बताइए। 2018 में जब लागू हुआ था, आपको पता ही है 2018 में लागू हुआ था, तो उसके बाद में स्टूडेंट के प्रोटेस्ट के बाद ही हटा था ना। अगर प्रोटेस्ट ना होता तब तो लागू होता 2018 में। तो इस बार गवर्नमेंट लागू की है जो कि 2019 में बता दी थी और बता दी है, और उसके बाद में इंडियन railway रिक्वायरमेंट सेल वाले वेबसाइट पे आप जब जाएंगे तो यहाँ पे आपको कुछ ऐसा ही नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। वहाँ पे आप लोग देख लीजिएगा, क्लियरली मेंशन है कि आपके पास टेंथ के साथ ITI सर्टिफिकेट होना चाहिए, या तो आपके पास टेंथ के साथ होना चाहिए आपके पास अप्रेंटिसशिप वाला सर्टिफिकेट। लेकिन वहाँ ये जिक्र नहीं है कि टेंथ वाले भी एलिजिबल होंगे, लेकिन टेंथ वाले एलिजिबल होंगे, हंड्रेड परसेंट होंगे। ऐसा नहीं है कि वो भी बाहर हो जाएंगे, उनके लिए भी कुछ पोस्ट हैं जो उनको मिलेंगी, नो डाउट, ठीक है। तो टेंथ वाले भी एलिजिबल रहेंगे कुछ पोस्टों के लिए, लेकिन जो माइनॉरिटी रहेगी ज़्यादातर पोस्टों के लिए वो ITI वाले एलिजिबल रहेंगे। और ये हंड्रेड परसेंट आप वीडियो सेव करके रख लीजिएगा, जिस दिन group d की वैकेंसी आएगी आपको उसमें ITI देखने को मिलेगा और Non-ITI की भी पोस्ट आपको देखने को मिलेगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो आप लोग अगर ITI की तैयारी कर रहे हैं, टेंथ है आपके पास, तो अभी से ITI आप कर लीजिए, ठीक है। और जो कर लिए हैं 2019 का जो ये नोटिफिकेशन यहाँ पे था, ये वाला नोटिफिकेशन 2019 में बता दिया गया था इंडियन railway के द्वारा या railway मंत्रालय के द्वारा कि अब ITI लागू रहेगा group d में। तो जो कर लिए हैं उनके लिए बहुत अच्छी बात है, इस बार बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि अगली बार काफ़ी लोग कर लेंगे ITI। तो आप लोग मेहनत से लग जाइए, इनके चक्कर में मत रहिए कि ITI लागू है या नहीं है। ITI लागू है, इसका हमारे पास ऑथेंटिक डाटा है, लेकिन किसी के पास ऑथेंटिक डाटा है कि ITI नहीं लागू है? जो एक मीटिंग में बता दिया जाता है, हो सकता है उस लेवल वन से लेके लेवल सिक्स सेवन एट तक होता है railway में, उस समय उनको उसके बारे में नॉलेज ना रही हो या ध्यान ना रहा हो कि ITI उसमें लागू है, तो वो भी क्लियर नहीं बता पाएंगे, ठीक है। एक मीटिंग से क्या क्लियर हो जाता है? अभी सिलेबस क्या रहने वाला है, इसका कुछ चेंज होगा या नहीं, सब कुछ आपको पता तब चलेगा जब नोटिफिकेशन आएगा। लेकिन ये आप जान लीजिए ITI के पोस्ट उसमें रहेंगे, माइनॉरिटी में रहेंगे, लेकिन बहुत मिनिमम पोस्ट रहेंगे टेंथ वालों के लिए।
तो ऐसा नहीं है टेंथ वाले टेंथ वाले बाहर है, ठीक है। तो जो भी अपडेट आएगा इससे रिलेटेड आपको जरूर बताएंगे। तब तक आप तैयारी में लगे रहिए, किसी की बात मत सुनिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.